नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel KRISHIKA Online Classes में स्वागत है, अभिनंदन है। जी हाँ साथियों, कल जैसा कि 23 फरवरी थी और एक नया ऐप लॉन्च हुआ है जिसका नाम है प्रेरणा लक्ष्य। जी हाँ साथियों, जो अभी तक हम ये सोच रहे थे कि आकलन किस प्रकार से हम बच्चों का कर पाएंगे, उसी क्रम में ये ऐप बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इससे बहुत सारी सुविधाएं इसमें, इस ऐप में हैं, जिसमें आप प्रत्येक बच्चे का आकलन कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। आइए जानते हैं कि हम ये ऐप कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में आप लिखेंगे प्रेरणा लक्ष्य। जी हाँ साथियों, ये देखिए प्रेरणा लक्ष्य आ गया है और आप सबसे पहले ही देख रहे हैं, देखिए प्रेरणा लक्ष्य ऐप है, department of basic education Uttar Pradesh. ये आप ध्यान रखिएगा कि जो प्रेरणा लक्ष्य ऐप है वो डिपार्टमेंट ऑफ बेसिक एजुकेशन नीचे लिखा है और चौबीस एम बी का है। आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे। ये महानिदेशक महोदय का बहुत बड़ा प्रयोग है इस ऐप में। इस ऐप के ज़रिए कक्षा एक से लेके पाँच तक जो हमें प्रेरणा लक्ष्य दिए गए हैं उनको हम बच्चों पर किस प्रकार से चेक करें कि बच्चों में वो योग्यता दक्षता है या नहीं, इसका आकलन करने के लिए ये ऐप बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये देखिए, आ, प्रेरणा लक्ष्य जो ऐप है ये डाउनलोड हो रहा है। साथियों, ये ऐप इंस्टॉल हो गया है। अब हम इसको ओपन करेंगे और जो भी ये एक्सेस मीडिया ये पूछ रहा है आप इसको अलाउ करेंगे यहाँ पर। और ये देखिए इसका ये फ्रंट पेज ओपन हो रहा है। नेटवर्क उपलब्ध है, बिल्कुल सही है नेटवर्क। जब तक ये हो रहा है, एक काम बहुत ज़रूरी है। अगर आप इस ऐप को जो ये काम करेगा, क्योंकि इस ऐप को मर्ज किया गया है रीड अलोंग से। जी हाँ साथियों, आपका जो मोबाइल में रीड अलोंग ऐप डाउनलोड होगा ये उस ऐप से मर्ज किया हुआ है, ये उसी बेस पर चलता है, तो इसलिए आपके लिए ये बेहतर है आप इसमें रीड अलोंग ऐप भी डाउनलोड करें। जी हाँ साथियों, ये देखिए रीड अलोंग ऐप है।
लाइब्रेरी। एक खेल या एक कहानी चुनो या एक नई कहानी जोड़ो।
आपने देखा होगा जो आपने बार कोड इसमें अपना पार्टनर कोड डाला था, अपने अपने ब्लॉक का डाला था। अब वहीं पर आपको एक और पार्टनर कोड जोड़ना है और वह कोड है, आप ध्यान कर लीजिए, उसका नाम है यूपी प्रेरणा। ये देखिए प्रेरणा लक्ष्य ऐप आ गया यहाँ पर लिखा और इसे रजिस्टर्ड कर लेंगे, क्योंकि जो प्रेरणा लक्ष्य ऐप है वो जब ही काम करेगा जब आप यहाँ रीड अलोंग ऐप में पार्टनर कोड जहाँ जोड़े लिखा होता है वहाँ पर जोड़ेंगे यूपी प्रेरणा। आप जैसे यूपी प्रेरणा लिखेंगे, आपने देखा किस तरीके रजिस्टर्ड कर लिया है। अब हम आ जाते हैं अपने प्रेरणा लक्ष्य ऐप पर। जैसे हम हमने कक्षा एक का सिलेक्ट किया है और हम भाषा की दक्षता देखना चाहते हैं कि बच्चे में वो दक्षता है या नहीं, तो हमने भाषा सेलेक्ट कर ली, कक्षा एक सेलेक्ट कर लिया और आकलन के लिए आगे बढ़े हैं। और जैसे ही आकलन बढ़ेंगे, ये देखिए आप देख रहे हैं जो प्रेरणा लक्ष्य हैं, जिसमें कक्षा एक के लिए कहा गया था, कहा गया है कि निर्धारित सूची में पाँच शब्द, और देखिए आकलन शुरू करें। जैसे ही हम आकलन शुरू करेंगे तो आप रीड अलोंग के निर्देश लिखे हुए, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी रीड अलोंग ऐप पर यूपी प्रेरणा पार्टनर कोड डालें। तो हम क्योंकि डाल चुके हैं तो अब हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, हम इसको डायरेक्ट अब सीधे रीड अलोंग पे पहुँच जाएंगे। और जैसे ही रीड अलोंग पहुँचेंगे, आप देख रहे हैं कक्षा एक हिंदी पुस्तिका फर्स्ट,
चलो पढ़ते हैं। कक्षा एक हिंदी पुस्तिका एक।
आप जैसे बच्चे ने पढ़ा तो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर इसका बधाई हो, विद्यार्थी ने भाषा के प्रेरणा लक्ष्य को हासिल कर लिया है। तो इस तरीके से ये रिजल्ट इसका आ जाएगा और हम वापस इसकी मुख्य स्क्रीन पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से हम किसी भी क्लास का, चाहे वो अगर हम देखिए कक्षा एक की ही गणित पे ले लें और आगे बढ़ें, आकलन शुरू करें।
चलो पढ़ते हैं।
ये देखिए, अब गणित की आ गया है कक्षा एक की, और इस तरीके से बच्चे ने देखिए पढ़ा है तो, लेकिन तब भी निर्धारित सूची में पांच संख्याएं सही से पहचान ली है उसने, और बधाई हो, विद्यार्थी ने गणित के प्रेरणा लक्ष्य को हासिल कर लिया है।
कक्षा एक गणित पुस्तिका दो।
और हम इसकी मुख्य स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो देखा साथियों, ये ऐप बहुत बढ़िया ऐप है। आपकी जो आधी समस्या थी वो दूर हो गई कि आप किस कौन से शब्द चुनेंगे। कहा जा रहा था कि निर्धारित वो शब्द कौन से हैं, निर्धारित गिनती हम कौन सी दें जिससे वो बच्चा जान पाए हम कौन सी गिन। तो इस, इस ऐप के माध्यम से वो सारी मुश्किलें हमारी दूर हो गई हैं कि हमें सोचना नहीं है कि कौन सी गिनतियाँ निर्धारित करनी है या कौन से शब्द निर्धारित करने हैं। अब इस ऐप के ज़रिए आप बच्चे का आकलन बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो ये हमारी हेल्प के लिए बहुत अच्छा ऐप है। आप आज ही इस प्रेरणा, जो भी हमारे प्राथमिक शिक्षक जो जो भी हैं प्राथमिक विद्यालयों में, उन सबसे मेरा निवेदन है कि आज ही अपने स्कूल में ये प्रेरणा जो लक्ष्य ऐप है इसको डाउनलोड कर लें। और इस बात विशेष ध्यान रखें कि इस ऐप को जब भी यूज़ करें, इसके साथ साथ रीड अलोंग ऐप ज़रूर होना चाहिए मोबाइल में, और उसी के साथ उसमें जो पार्टनर कोड आप अपने अपने ब्लॉक का आपने लिखा था उस पहले, उसी में ही लिखा होगा। जब आपने अपने वीडियो में देखा कि पार्टनर जोड़ें तो उसमें आप यूपी प्रेरणा लिखेंगे, जो कोड है उसको आप यूपी प्रेरणा लिख के आप जब जोड़ेंगे, रजिस्टर्ड करेंगे, तभी ये ऐप काम करेगा। ये बात बिल्कुल ध्यान कर लीजिएगा, क्योंकि कभी अगर आप ये ध्यान नहीं करेंगे, आप ऐसी डायरेक्ट चलाना चाहेंगे तो ये ऐप काम नहीं करेगा। क्यों बार बार मैं बता रहा हूँ कि ये ऐप जो है रीड अलोंग से मर्ज किया हुआ है, ये ऐप रीड अलोंग से ही चलेगा, इसलिए इस मोबाइल में रीड अलोंग और प्रेरणा लक्ष्य ऐप दोनों होंगे। और रीड अलोंग पे आपका प्रेरणा यूपी प्रेरणा कोड जरूर पड़ा होना चाहिए। तो साथियों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है, तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो हमारे जितने भी प्राथमिक भाई बहन शिक्षा मित्र हों, जो भी हैं, उन सब तक ये हमारा वीडियो पहुंचना चाहिए, जिससे वो इसको अच्छी तरीके से समझकर इस ऐप को इस्तेमाल कर सकें और अपने विद्यालय में अप्लाई कर सकें। आगे ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे। जैसा हम पहले भी बता चुके हैं कि हमारा चैनल आपके और बेसिक शिक्षक और बेसिक बच्चों के लिए समर्पित है, इसलिए आज ही इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।